पहले ही बता दिया कि हमारे कोई ऐसी हमारी ख्वाहिश नहीं है हम आपके साथ ताल्लुकात बनाएं।
साढ़े आठ नौ अरब रुपया एक दिन का जो मुल्क सूद देता हो, उसने कौन सी अपनी डिप्लोमेसी बनानी है, कौन सी खारजा पॉलिसी बनानी है?
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों आज pak media बात करें कैसे यूएस की जो डेप्यूटी सेक्रेटरी है wendy sherman, उन्होंने एक दिन का pakistan का दौरा किया है और pak media कह रहा है कैसे इसी wendy sherman ने भारत में कहा था कि उन्हें pakistan की कोई ज़रूरत नहीं है, तो उसके बाद pakistan डर गया है। pakistan कह रहा है कि आईएमएफ के साथ हमारी मीटिंग है और अमेरिका ने तो बोल दिया कि उन्हें pakistan की कोई ज़रूरत नहीं है, तो आईएमएफ क्या हमें पैसा देगा? और आईएमएफ ने अगर हमें पैसा नहीं दिया तो pakistan तो दिवालिया हो जाएगा। और pak media ये भी कह रहा है कि जब तक pakistan खुद के पैरों पे खड़ा नहीं होगा और दुनिया से भीख मांगना बंद नहीं करेगा तब तक pakistan की कोई इज्जत नहीं होगी। और अमेरिका ने भारत को pakistan के ऊपर चूज कर लिया है। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
एक दिन का दौरा हुआ और उन्होंने india में ही बैठे हमें पैगाम दे दिया कि ताकि हम मेंटली प्रिपेयर हो जाएं, क्योंकि उन्होंने वो पहले ही बता दिया कि हमारे कोई ऐसी हमारी ख्वाहिश नहीं है हम आपके साथ ताल्लुकात बनाएं। अब एक हमारे लिए आईएमएफ का बोर्ड इजलास भी एक्सपेक्टेड है, हमारे वज़ीर ख़जाना साहब वहाँ पे विज़िट करने जा रहे हैं। अब ये जो मुलाकात हुई है इसमें जो उन्होंने हमें एक छोटा सा पैगाम दिया, क्या इसका हमारी महंगाई पे असर नहीं आएगा क्या?
सबसे पहली बात कि ये जो दौरा है इसका wendy sherman का और उसका जो पैगाम है, इसका बिल्कुल असर पड़ेगा। उसकी वजह ये है कि अभी तो दोनों रुख देखे ना, मुतज़ाद कितना है इनमें, कि वो कह रहे हैं कि हमें ज़रूरत नहीं है, हम कह रहे हैं कि हमें ख्वाहिशमंद है, उनको तमन्ना नहीं है, हम पीछे लपके चले जा रहे हैं। और हमारी हालत मुआशी तौर पे ये है कि हमें अगर बाहर से कर्ज़ नहीं मिलता, आईएमएफ हमें जो है ना वो कोई रीशेड्यूलिंग हमारी नहीं करता या मज़ीद हमें जो है ना वो कर्ज़ मर्ज़ नहीं देता, तो हमारा काम नहीं चलता।
कर्ज तो उन्होंने देना है, लेकिन उन्होंने एक पैगाम भी दिया है साथ हमें।
ठीक हो, बा, बात सुने नहीं, वो पैगाम तो सारी सारी ज़िंदगी पैगाम ही सुनते आ रहे हैं ना, कि जब हमें पता है कि आप या तो अपनी इज्जत गैरत को कंप्रोमाइज़ करते जाएंगे तो उनके दरवाजे जितने भी हैं वो ख़जानों के खुलते जाएंगे आपके लिए।
इसके बड़े <laughs>
भाई आपने अपनी मईशत को खुद संवारना था, संवारना है, संवारना पड़ेगा, अपने पाँव पे खड़ा होना पड़ेगा। अपनी जो तरजीहात हैं वो लोन से निकाल कर, कर्ज़ों से निकाल कर अपनी मईशत जितनी भी है कि आपके पास थोड़ी है तो आप थोड़ी के ऊपर गुजारा करें।
ज़्यादा की तरफ बढ़े। जब आपके पास नहीं है तो फिर ये जो अय्याशियाँ हैं, ये जितने जितने बड़े बड़े जो है ना ये आपने पा रखे, साढ़े आठ नौ अरब रुपया एक दिन का जो मुल्क सूद देता हो, उसने कौन सी अपनी डिप्लोमेसी बनानी है, कौन सी खारजा पॉलिसी बनानी है? उसने हुक्म अबे करना है, फिर आकाओं की बातें माननी है। सारी जिंदगी मान मान के कि यहाँ तक तो आप लोग पहुंच गए हैं, तो अभी आप उनके बयानात के ऊपर अगर नुक्ताचीनी करते हैं तो फिर अपने पाँव पे खड़े हों। आपको नजर आ रहा है कि अभी आपको वो pakistan के पैराहे से निकाल के, अफगानिस्तान से निकाल के, अभी चाइना और अमेरिका की अपनी एक बहुत बड़ी जंग चल रही है। रोजाना आए दिन चाइना ने ऐलान कर दिया है कि पूरी दुनिया तैयार रहे, चाइना तैयार रहे कि तीसरी थर्ड वार जंग जो है वो शुरू हो सकती है।
आलमी जंग के बिल्कुल
तो आपको अमेरिका चाइना के पैराहे में देखता है, क्योंकि हमारा जो सी पैक का प्रोजेक्ट है उसके ऊपर उसकी नजर है। आप आज उसकी बात जो मान लें, अमेरिका से आप थोड़ा डिस्टेंस कर लें, वो आपको सारे रीशेड्यूलिंग कर देगा। हाँ देखें कि भारत के अंदर कितनी बड़ी दहशतगर्दी होती है, वो अमेरिका को नजर नहीं आता, वो बरतानिया को नजर नहीं आता, वो आईएमएफ को नहीं आता, उनके ऊपर कोई एफएटीएफ की कोई पाबंदियां नहीं लगती। pakistan कौन सा ऐसा जुर्म करता है? हमने तो खोल खोल के डोजियर दिए, हर तमाम सूरत हाल से आगाह किया पूरी दुनिया को, बावजूद बताने के फिर भी हम कसूरवार हैं। इस दहशतगर्दी की जंग में अस्सी हजार से जायद हमने अपनी जानों के नजराने पेश किए हैं। डेढ़ सौ अरब डॉलर का जो है ना वो हमने नुकसान उठाया, लेकिन फिर भी हम मुजरम हैं। तो अगर फिर भी हम मुजरम हैं तो हमें समझना चाहिए।
अमेरिका तो रहा है ना, थैंकलेस तो बिल्कुल रहा है, वो चीज़ तो ऐसी रही है अब, लेकिन उनकी अपनी तरजीहात बड़ी मैटर करती हैं। ये बताइएगा कि अब चूँकि pakistan एक ऐसी सिचुएशन में आ चुका है, एक तरफ चाइना है और एक तरफ अमेरिका है, अब pakistan ने इन दोनों के दरमियान मुसावी ताल्लुकात को बरकरार रखने की कोशिश कर रहा है, तो क्या ये मुमकिन है? डिप्लोमेसी तो हमारी आपके बिल्कुल सामने है, वज़ारत ख़ारजा की कारकर्दगी भी आपके सामने है, तो आने वाले वक्त में कैसी सिचुएशन को देखते हैं आप?
बड़ा मुश्किल मरहला है pakistan के लिए। बिलखुसूस अमेरिका के साथ भी अच्छे ताल्लुकात रखने हैं, अपने पड़ोसी चीन को भी नाराज नहीं करना, और सबसे अहम बात ये कि हमने इस बात को भी यकीनी बनाना है कि अफगानिस्तान के अंदर जो अमन का अमल है वो यकीनी हो और अफगानिस्तान के अंदर अफगानिस्तान में कोई अनरेस्ट ना हो, क्योंकि अगर वो अनरेस्ट हुआ अफगानिस्तान के अंदर तो उसका जो सबसे पहला इफेक्ट है वो हमारे ऊपर आएगा।
बिल्कुल बिल्कुल आएगा।
लेकिन उससे भी उससे भी अहम बात यह है कि अगर अफगानिस्तान के अंदर कोई अनरेस्ट होता है, मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस अरूज पाती हैं, तो आलमी बरादरी जिस जिसमें अमेरिका का ज़ाहिर है बहुत बड़ा किरदार है, वो हमारे वो हमें मुर्दे इल्ज़ाम उठाए ठहराएगी। और इस वक्त भी जो ताज़ा तरीन सूरत हाल पैदा हुई है उस पर भी इल्ज़ामात pakistan के ऊपर आ रहे हैं। तो इन तमाम चीज़ों से बचना भी ज़ाहिर पाकिस्तानी डिप्लोमेसी का काम है।
और अभी तक सूरत हाल जो है हमारे लिए काफ़ी मुश्किल है।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करें तो pak media ने सही कहा कि wendy शर्मन ने कहा था भारत में कि उन्हें pakistan से रिश्ते अभी नहीं चाहिए, क्योंकि pakistan ने जो हरकतें की है अफगानिस्तान में वो तो आपको ही पता ही होगा। अफगानिस्तान में कैसे pakistan ने तालिबान की मदद की थी अमेरिका के खिलाफ, और इसीलिए ब्लिंकन ने कहा था अमेरिकी कांग्रेस में कि हमें pakistan के साथ जो रिश्ते हैं उन पे दोबारा विचार करना पड़ेगा, और pakistan ने जो हरकतें की है 20 साल तक उसका रिव्यू एक बार फिर करना होगा। तो इसीलिए अमेरिका भी अब pakistan से दूर जा रहा है। और pakistan जो कह रहा है कि हम चीन के करीब है, तो pakistan कोई चीन के करीब नहीं है। चीन भी pakistan से नाराज़ है, क्योंकि सीपेक में जो चीनी कर्मचारी काम कर रहे थे उनके ऊपर भी हमला हो रहा है, और pakistan पहले इसे छुपाने की कोशिश कर रहा था और फिर इस पे चीनी एम्बेसी ने pakistan को कॉल आउट किया था। तो चीन भी pakistan से नाराज़ है, अमेरिका भी pakistan से दूर हो रहा है, तो pakistan के लिए मुसीबतें और भी ज़्यादा बढ़ रही है। और pakistan जो कहता है कि हमारे और रशिया के रिश्ते अच्छे हो रहे हैं, ये भी पूरा झूठ है। रशिया भी जानता है कि pakistan कौन से रास्ते पे चलता है और pakistan कैसे पैसों के लिए धोखा देने में 2 सेकंड का भी नहीं सोचता। तो इसीलिए रशिया और pakistan रिश्ते अच्छे नहीं हो रहे और कभी भी रशिया भारत को छोड़ के pakistan को चूज नहीं करेगा। और अमेरिका ने अभी भारत को चूज कर लिया है चीन के खिलाफ, तो pakistan अब अकेला पड़ गया है। और pak media का ये डर भी सही है कि आईएमएफ के साथ pakistan की मीटिंग है और अमेरिका pakistan से नाराज़ है, तो इसका असर आईएमएफ की मीटिंग पे पड़ेगा, क्योंकि आईएमएफ में अमेरिका की बहुत ही ज़्यादा ताकत है। तो pakistan को कौन से रेट में लोन मिलता है या लोन मिलता है भी या नहीं, वो डिसाइड अमेरिका ही करेगा। और अमेरिका चाहे तो pakistan के पैसे रोक सकता है और इससे pakistan की economy पर बहुत ही ख़राब असर पड़ेगा और pakistan दिवालिया होने के कगार पे आ जाएगा। तो ये pakistan का डर सही है कि अमेरिकी डिप्टी सेक्रेटरी ने जो कहा है कि उन्हें pakistan से रिश्ते नहीं चाहिए, इसका असर आईएमएफ के मीटिंग पर अगर पड़ा तो pakistan के लिए मुश्किलें बढ़ जाएगी। और pak media ने सही कहा है कि जब तक दुनिया से pakistan भीख मांगेगा तब तक pakistan कोई इज्जत नहीं होगी, और अमेरिका भी जानता है, इसलिए अमेरिका pakistan पे दबाव डाल रहा है। तो pakistan को यहाँ पे सोचना पड़ेगा कि उन्हें क्या करना है, क्योंकि अगर अमेरिका ने ज़्यादा दबाव डाला और pakistan रिश्ते ख़राब कर लिए तो pakistan कहाँ जाएगा। pakistan जो कहता है कि हम चीन की तरफ जाएंगे, चीन भी pakistan से नाराज़ है, तो pakistan यहाँ पे बुरा फंस गया है।
और pakistan ने जो कहा कि भारत के ऊपर तो एफ ए टी एफ नहीं लगता, तो भारत के ऊपर एफ ए टी एफ इसलिए नहीं लगता क्योंकि भारत pakistan की तरह आतंकी या बैंड ऑर्गेनाइजेशंस को पैसे सप्लाई नहीं करता। और जो चीज़ें pakistan ने कही है वो तो झूठ है कि भारत में हमले हो रहे हैं और भारत में ऐसा कुछ हो रहा है, तो उसके डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा कि वो पूरा झूठ है। और pakistan ने जो कहा कि हमें अमेरिका और चीन से अच्छे रिश्ते चाहिए, तो अमेरिका तो pakistan रिश्ते नहीं चाहता और चीन pakistan नाराज़ है, तो pakistan ये कैसे करेगा ये देखने लायक होगा। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि pakistan ने जो कहा है कि अफगानिस्तान में अगर कुछ भी हुआ तो दुनिया उसके लिए pakistan को जिम्मेदार ठहराएगी, तो ये सही बात है। और ये इसलिए है क्योंकि इमरान खान ने जैसे बयान दिए थे उसके बाद दुनिया pakistan को नहीं तो क्या भारत को जिम्मेदार ठहराएगी, तो ये सब pakistan की हरकतों की वजह से ही हो रहा है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.